की जानकारी हमने ले ली। ये आशीष की बड़ी अच्छी फोटो लगी मुझे, मैंने बोला भाई इसको यहाँ पे लगाओ, देखो यूनिफॉर्म में लोग कितने अच्छे लगते हैं, है ना, यूनिफॉर्म में बहुत ही बढ़िया है। देखो अभी दाढ़ी बढ़ा रखी है बट ये बंदा वही है, is the same boy. और इनकी कुछ फोटोज मैंने कलेक्ट की हैं just to show all of you. जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MATHS by Rishi पे। हमारे साथ एक बड़े होनहार विद्यार्थी आज अवेलेबल हैं और ये हमारे NDA के बैच में थे लास्ट ईयर तक, और आज इन्होंने एक अलग रास्ता अपने लिए चुना है। बरेली में अवेलेबल थे, मैंने इनसे रिक्वेस्ट किया कि आप आइए और हमारे दर्शकों को कुछ अपने बारे में बताइए। तो आशीष जी, मैं अनुरोध करूंगा आप अपने बारे में कुछ बताएं।
Hello everyone, I am Ashish Singh and I am doing BTech in Marine Engineering, Indian Maritime University MPC, and it's come under the central government.
Central government की IMU से, इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी से आप marine engineering कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, फैंटास्टिक। तो ये merchant navy का रास्ता इन्होंने अपने लिए चुना है। तो आशीष, किस तरह का अनुभव रहा आपका? आप NDA से अचानक से merchant navy में कैसे शिफ्ट किए?
सर मैंने NDA के लिए ट्राई करा था और मेरा एक ड्रीम था कि मुझे सर्व करना है इंडियन नेवी में, बट इंडियन नेवी में नहीं हो पाया। तो एक मैंने कॉलेज की सेम एक ट्राई कर merchant navy का, इसका सेम वर्क है, वो भी खाली इकोनॉमी में फोकस करती है ऑल ओवर कंट्री की।
ओके, बहुत बढ़िया। आप ये बताइए कि merchant navy की तैयारी के लिए किन सब्जेक्ट्स पे बच्चों को 11th 12th से फोकस करना चाहिए? अगर कोई बच्चा 11th या 12th का अभी देख रहा है तो उसको किन सब्जेक्ट्स पे फोकस करना चाहिए जिसके कि merchant navy में उसको एंट्रेंस में सहायता मिले?
सर मेन सब्जेक्ट तो MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स ही है
MATHS, फिजिक्स, केमिस्ट्री। और वेटेज क्या होता है इसका EXAM में?
और सर इसके साथ मेन सर इसका वेटिंग इंग्लिश भी है।
इंग्लिश भी है, और जैसे NDA में इंग्लिश आती है सेम इंग्लिश रहती है, और हिस्ट्री ज्योग्राफी भी आती है।
तो ये हाँ सर सेम आती है। नहीं नहीं सर, खाली पीसीएम और उसका इंग्लिश।
ओके, merchant navy में सिर्फ आपके पास पीसीएम और इंग्लिश है। इंग्लिश बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि NDA EXAM में पूछा जाता है, करेक्ट?
राइट।
ठीक है। और कुछ रीजनिंग वगैरह भी आती है?
No sir,
quant reasoning कुछ भी नहीं आती है। कितने तरह की एंट्री होती है merchant navy में, किस किस तरह की एंट्रीज हैं?
इसमें सर इंजन साइड होती है, डेक साइड होती है और एक इलेक्ट्रिकल ऑफिसर होता है और उसमें एक जो उसके कैटरिंग के लिए भी होती है।
डेक साइड है, डेक साइड में आप किस तरह की जॉब्स करते हैं?
सर डेक साइड में डायरेक्शंस वगैरह मेनली होती है, नेविगेशनल aids.
Direction, अच्छा, वो नेविगेशनल के लिए होती है। और आपकी इंजीनियरिंग साइड है तो आप टेक्निकल असिस्टेंस देते हैं किसी भी शिप को।
Yes sir. Yes sir.
Okay, बहुत बढ़िया। एक टिपिकल डे कैसा होता है? जैसे आप अभी इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग कर रहे हो, इनकी ऑल इंडिया रैंक काफी अच्छी रही थी, मेरे ख्याल से 34 आई थी शायद इनकी ऑल इंडिया रैंक, और बहुत ही बढ़िया से इन्होंने टॉप यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन लिया है। अब इसमें एक टिपिकल डे वहां पे कैसा होता है, ये आप व्यूअर्स को बताना चाहेंगे?
कॉलेज का
कॉलेज का एक टिपिकल डे, कितने बजे उठते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट क्या है, पढ़ने का क्या रूटीन है, और फिजिकल एक्टिविटीज क्या हैं, क्या चीजें हैं वहां पे?
सर हमारा डे स्टार्ट होता है 6 बजे से।
6 बजे से।
6 बजे हमारी फॉल इन होती है।
ओके
तो उसके बाद 6 to 7 हम मतलब एक्सरसाइज PT वगैरह हम कर सकते हैं।
ओके,
फिर सर 7 के टाइम हम रूम पे जाते हैं।
8 बजे से ब्रेकफास्ट स्टार्ट होता है, 8 to 9।
8 बजे से। ओके
8 से 9 ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर 9 बजे से क्लासेस स्टार्ट होती हैं।
ओके
फिर क्लासेस चलती हैं 9 to 12 first half में।
ओके।
फिर सर 15 मिनट्स का ब्रेक होता है, फिर क्लास चलती है 1 बजे तक। फिर 1 से 2 हमारा होता है लंच, फिर 2 से 5 तक हमारी फिर चलती है क्लासेस। फिर से मतलब मेन जो हमारा आवर होता है वो होता है 9 to 5 classes का।
9 to 5, बीच में 1 घंटे का लगभग लंच ब्रेक है।
हाँ सर, 1 से 2।
अच्छा, और 5 बजे के बाद?
फिर सर 5 बजे के चार फिर हमारा अपना टाइम होता है, जिम करो या स्पोर्ट्स खेलो कुछ भी।
अच्छा, उसमें कोई कंपल्शन नहीं है कि कोई स्पोर्ट्स खेलना है या जिम करना है, जो मन कर।
हाँ, जो मन है करो।
ओके, बाहर भी जा सकते हैं?
नहीं सर, लीव तो बहुत रेयर ही मिलती है क्योंकि वो अलाउ नहीं करता वार्डन।
अच्छा, लीव नहीं मिलती। अच्छा, मतलब कैंपस में जो करना है कैंपस के अंदर करो।
लीव सर चाहिए।
ओके, कैंपस लाइफ कैसी है?
सर अच्छी, मतलब वहाँ पे रूल्स वगैरह काफ़ी स्ट्रिक्ट है, वार्डन वगैरह, मतलब जो टाइम में करना है फॉलो।
अच्छा, और कितना पढ़ना पड़ता है? मतलब आमतौर पे सेमेस्टर एग्जाम्स में एक एलिजिबिलिटी होती होगी प्लेसमेंट्स के लिए, तो वो एलिजिबिलिटी कितनी है?
यस
पहले तो इंजीनियरिंग में मिनिमम कितने मार्क्स होने चाहिए ताकि आप अच्छे कंपनीज के प्लेसमेंट्स के लिए अलाउड हैं?
सब मेन चीज़ प्लेसमेंट की यही है कि आप लोग किसी बैक नहीं होनी चाहिए।
एक भी बैक नहीं होनी चाहिए। और परसेंटेज कितनी होनी चाहिए?
तो जो भी कंपनी सर, कंपनीज पे इतना ध्यान नहीं देती परसेंटेज, बट बैक नहीं होनी चाहिए। और जब रैंक लिस्ट बनती है तो हाईएस्ट वालों को पहले प्रीफर करा जाता है।
ओके ओके, और कौन कौन सी मेजर कंपनीज हैं जो कि आपके रिक्रूटमेंट के लिए आती हैं?
सर फ्लीट काफ़ी अच्छी कंपनी वो आती है, fleet management.
fleet India based है, कहाँ की है?
नो सर, बाहर की है, बट वो तो नहीं पता कहाँ की है।
ओके, और
बट सर एक और पैसिफिक बेसिन आती है, वो वाली जापान की है, वो भी काफ़ी।
पैसिफिक बेसिन, फ्लीट, ओके। और जब आपकी इंजीनियरिंग फाइनल ईयर में प्लेसमेंट्स होती हैं या थर्ड ईयर में, किस तरीके से होता है?
फोर्थ ईयर थर्ड ईयर दोनों में स्टार्ट हुआ।
अच्छा, थर्ड ईयर में भी बच्चों को प्लेसमेंट मिल जाती है। और आमतौर पे प्लेसमेंट क्या है एग्जैक्टली, उसमें प्लेसमेंट में किस तरह का प्रोसेस होता है? जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज में प्लेसमेंट का सिस्टम ये होता है, एक आम इंजीनियरिंग कॉलेज में, आईआईटी में या किसी भी अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में, कि वहाँ पे प्लेसमेंट के लिए पहले कंपनी आती है, रिटन टेस्ट लेती है जिसमें एप्टीट्यूड पूछती है, फिर उसमें इंटरव्यूज होते हैं, technical interview, HR round, MR round, कई तरह के होते हैं। वहाँ पे कैसा होता है merchant navy में, क्या किस तरह के इंटरव्यूज होते हैं?
मतलब जो भी आती है कंपनी, उनकी पहली फर्स्ट कंडीशन होती है कि आपकी बैक नहीं होनी चाहिए।
अच्छा,
अच्छा, फिर जो और उनकी होती है कि कुछ कंपनियां इंटरव्यू लेती हैं,
वो कुछ टेस्ट वेयर भी लेते हैं, टेस्ट लेते हैं?
इस एमएससी कंपनी वो आती है, वो अपना कराती है टेस्ट।
अच्छा
और सर ये फ्लीट खाली इंटरव्यू बेस्ड होती है, इसमें सर बैक नहीं होनी चाहिए, मतलब सब लोग बैठ सकते हैं, सर आपकी बैक ना हो।
अच्छा, ठीक है।
और फिर सर वही HR round वगैरह, तो वो सर एमएससी में रिटन टेस्ट होती है।
और उसमें रिटन टेस्ट लेते हैं?
हर कंपनी की सर अपनी अपनी होती है, जैसे कि
अच्छा, हर कंपनी का एक अपना कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है। ओके
एक कंपनी अपना ऑनलाइन कोर्स कराती है, फिर उस पर बेस्ड अपने पूछती है क्वेश्चन।
ओके, तो सपोज करते हैं कि अभी आप बता रहे थे बाहर बैठ के इस डिस्कशन से पहले I was having lunch and over the lunch I was asking किस तरह का क्या रहता है। इनके लास्ट जो अभी करंट बैच, जो इनके सीनियर बैच हैं, सिर्फ 40 बच्चे ऑल ओवर इंडिया सेलेक्ट होते हैं। उस 40 में से 38 बच्चों की प्लेसमेंट ऑलरेडी हो चुकी है। उनका हाईएस्ट पैकेज कितना गया है?
सर स्टार्टिंग में तो अराउंड 1 लाख ही गया है।
1 lakh per month starting.
Yes sir.
अच्छा, और एवरेज पैकेज लगभग कितना चला जाता है एक बच्चे का?
Sir average around 60 to 70 K के अराउंड।
अच्छा, और करियर प्रोस्पेक्ट्स में ग्रोथ कैसे कैसे होती है? जैसे अभी बच्चे ने लेट से 70-80 हजार तो आम सैलरी है जो कि आप नेवल इंजीनियरिंग करने के बाद एक्सपेक्ट करते हैं, करेक्ट?
हाँ सर।
तो फिर करियर ग्रोथ कैसा है? जैसे अभी आप ज्वाइन करेंगे as a fourth engineer,
As a TM।
as a TME, okay, as a trainee engineer आप ज्वाइन करेंगे और फिर उसके बाद
उसके बाद सर 8 मंथ की सेल होगी।
8 मंथ्स की सेल होगी और उसके बाद फिर आप जो है फोर्थ इंजीनियर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। फिर आपको एक EXAM देना होगा।
जैसे उसका EXAM होता है।
ओके, बहुत बढ़िया। वो इंटरनल EXAM होता है जिसको देखने के बाद आप फोर्थ इंजीनियर बन जाते हैं। उसके बाद कैसे फिर सैलरी कितनी हो जाती है?
तो सर फोर्थ इंजीनियर में हमारी सैलरी तो अराउंड 2 लाख के आसपास, एवरेज सैलरी 2 लाख।
2 लाख पर मंथ के आसपास हो जाती है। अच्छा, इन सब में बड़ी एक खास बात है व्यूअर्स, आप ये देखेंगे कि merchant navy एक ऐसी फील्ड है जिसमें आप किसी भी कंट्री को टैक्स नहीं दे रहे होते। जितनी भी इनकम होती है this is absolutely tax free income. और किसी भी गवर्नमेंट को आप ना इंडिया की गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे होते हैं ना किसी और टैक्स की चोरी भी करने की जरूरत नहीं है। It is absolutely tax free income in merchant navy, you must know that. Okay, that's wonderful. तो मैंने कुछ क्वेश्चंस लिखे थे, मैं एक बार जरा अपने नोट्स चेक करूंगा मैं, क्योंकि ये मेरे बच्चों ने एक क्वेश्चंस दिए थे, मुझे लगा चलो डायरेक्टली एक ऐसे स्टूडेंट से, अपने स्टूडेंट से पूछता हूँ जिन्होंने ये सब चीज हासिल की और ये फेस कर रहे हैं। How did you join Merchant Navy and what were the eligibility of that course? इसकी एलिजिबिलिटी क्या क्या है, कौन कौन से बच्चे अपीयर हो सकते हैं?
सर इसमें 10th pass out और वो भी इंटर पास आउट हो सकते हैं, 10th 12th pass out दोनों।
इंजीनियरिंग के लिए तो 12th pass out जरूरी होगा, है ना?
हाँ सर, इंजीनियरिंग के लिए 12th pass out
Okay, perfect. और
डिप्लोमा वाले भी कर सकते हैं इंजीनियरिंग, जिनने डिप्लोमा कर रखा है 10th के बाद।
डिप्लोमा वाले भी जा सकते हैं। कोई एज क्राइटेरिया होता है कि इतने से इतने एज नहीं होता है?
सर एज तो 17 to 25 ही होता है, इससे ज़्यादा।
17 से 25, तो एज तो बहुत है, बहुत लंबी रेंज है।
हाँ।
जैसे कि एनडी में बहुत छोटा सा एक होता है 2-2.5 साल का, उसी में आप EXAM दे सकते हैं। तो on the other side merchant navy में बहुत लंबा गैप है, आप आराम से उसमें जा सकते हैं। बहुत बढ़िया। अच्छा, who can prepare for merchant navy? तो ठीक है, ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से एड्रेस हो जाता है कि कोई भी बच्चा जो पीसीएम साइड से है वो नेवल इंजीनियरिंग के जा सकता है, और जो डेक साइड में कोई भी जा सकता है, है ना?
हाँ सर।
बायोलॉजी का बच्चा भी जा सकता है, कॉमर्स का बच्चा भी जा सकता है।
नहीं सर, इसके लिए भी MATHS पीसीएम नहीं, सबके लिए 10th 12th सबके लिए पीसीएम, इंजन साइड भी और वहाँ भी डेक साइड भी पीसीएम दोनों।
अच्छा, किसी में भी। अच्छा, नेविगेशन में भी पीसीएम कंपलसरी है।
हाँ Yes
Okay, wonderful.
बहुत बढ़िया।
उसमें सब BSc होती है नेविगेशन में,
मतलब अगर कोई बच्चा PCM side से नहीं है तो merchant navy में नहीं जा सकता।
तो उसके लिए अलग कोर्सेज होते हैं।
उसके लिए कौन से कोर्सेज हैं?
उसमें GP rating course है, इसमें 10th pass out वाले जा सकते
10th pass out वाले, उसमें किस तरह की जॉब्स लगती हैं?
हैं। उसमें सर उनकी तो वही लगती है, डेक्साइड ही लगती है GP rating वालों की।
ओके, उनकी सैलरीज भी इक्वली इक्विवेलेंट हैं।
हाँ सर,
ओके, GP rating, ठीक है, वंडरफुल। अच्छा, if a person gets less than 70% PCM aggregate in class 12th, is he eligible?
Yes sir, यही सर।
अच्छा, उसके लिए कोई एलिजिबिलिटी ऐसे कितना होता है मिनिमम परसेंटेज 12th में?
मिनिमम सर 12th में 60% होता है।
60%। एक जनरल कैटेगरी, कोई रिजर्वेशन भी होता है क्या जैसे और सब जगह पे होता है कि OBC, SC, ST ऐसा होता है?
हाँ यस सर, होता है। SC सब, OBC general सबका रिजर्वेशन होता है।
अच्छा अच्छा, सबका रिजर्वेशन है। तो ये रिजर्वेशन वगैरह चलो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो चेक कर लेंगे वहां पे। That's wonderful. और 12th score के बाद IMUCET की प्लेसमेंट कैसी होती है, I think इसकी जानकारी हमने ले ली। ये आशीष की बड़ी अच्छी फोटो लगी मुझे, मैंने बोला भाई इसको यहाँ पे लगाओ, देखो यूनिफॉर्म में लोग कितने अच्छे लगते हैं, है ना, यूनिफॉर्म में बहुत ही बढ़िया। देखो अभी दाढ़ी बढ़ा रखी है बट ये बंदा वही है, is the same boy. और इनकी कुछ फोटोज मैंने कलेक्ट की हैं just to show all of you. ये आशीष हैं, ये इनके रूममेट्स हैं।
ये सब दोनों रूममेट है।
अच्छा, क्या नाम है इनका?
इसका नाम था सर प्रिंस जगताप है सेंटर वाले का, ये सब वहाँ पुणे से है।
अच्छा, पुणे से है,
और इसका नाम है अंचित लंगे, ये जम्मू एंड कश्मीर से।
जम्मू एंड कश्मीर से। क्या बात है, हमारे बरेली से, पुणे से, जम्मू कश्मीर से, अलग अलग जगह से लोग आए हुए हैं। और इनकी कुछ फोटोज मैंने ली थी। ये इनका कैंपस है, College of Advanced Maritime Studies, this is IMU, Indian Maritime University. ये इनका कैंपस का मेन एंट्रेंस यही है, मेन एंट्रेंस यही है।
ये सर मेन गेट।
काफ़ी ग्रीन एंट्रेंस दिख रहा है मुझे। ये इनकी लाइब्रेरी है जहाँ ये लोग बैठ के पढ़ते हैं, है ना। बहुत बढ़िया, फैंटास्टिक। एक दो सवाल और लेता हूँ, ये बच्चों के ही सवाल हैं।
Yes
What is job confirmation after completing the course? I think इसको हमने ऑलरेडी एड्रेस कर लिया है। अभी जो इनका बिल्कुल इनसाइड स्टोरी है, कोई वेबसाइट से नहीं, वहाँ के पढ़ने वाले बच्चों से बता रहा हूँ। जो इनके इमीडिएट सीनियर्स हैं उनमें 40 बच्चों के बैच में 38 बच्चे ऑलरेडी प्लेस हो चुके हैं with an average package of, अगर मैं एनुअल पैकेज की बात करूं तो 60,000 इंटू 12 कर लें, करीब करीब 8 लाख के पैकेज पे, 7 से 8 लाख के पैकेज पे इनिशियल स्टार्टिंग है, जो कि 8 महीने के बाद सीधे डबल या ट्रिपल हो जाती है, ट्रिपल हो जाती है, ट्रिपल हो जाती है, डबल मिनिमम हो जाती है ना, तो डबल तो हो ही जाती है।
हाँ यस यस हाँ सर, और ट्रिपल डबल। हाँ, LNG वालों की जो सैलरी ज़्यादा होती है, जो मतलब गैस कंटेनर्स होते हैं उनकी सैलरी हाईएस्ट होती
ओके ओके, तो गैस कंटेनर्स की सैलरी हाईएस्ट होती है। LMG कहा आपने, LNG stands for,
है। LNG CNG, liquefied natural gas,
okay, LNG is liquefied natural gas. तो जो merchant navy के शिप्स में LNG जाती है, लिक्विफाइड नेचुरल गैसेस जाते हैं, उसमें जो लोग उसको लेके जाते हैं उसकी सैलरी ज्यादा होती है। बट यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूंगा उसमें खतरा भी उतना ही है, उसमें रिस्क भी उतना ही है।
high high risk.
मैं आपके लिए तो यही चाहता हूँ कि आप उसमें अवॉइड करें जाना, ठीक है, because पैसे के साथ साथ सिक्योरिटी भी इंपॉर्टेंट है।
Yes
और किस तरह के बच्चों को merchant navy में जाना चाहिए। मेरा एक और स्टूडेंट है, अभी नेक्स्ट इंटरव्यू में उसका भी लूंगा। He is already into a job, ये अभी पढ़ रहे हैं और वो पढ़ाई खत्म करके जॉब में है, पिछले 8 साल से जॉब में है और अभी करंटली वो सिंगापुर में बेस्ड है। तो वो यहाँ बरेली तो नहीं आ पाएंगे, मैं उनका एक जूम इंटरव्यू लूंगा और आप लोगों के लिए ज़रूर से उसको भी लेके आऊंगा कि 8 साल की जॉब के बाद किस तरह की लाइफस्टाइल वो जी रहे हैं, ये भी आपको पता लगेगा। ठीक है, तो अ पीस ऑफ एडवाइस। अच्छा, उसके बाद फीस स्ट्रक्चर भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, है ना। फीस स्ट्रक्चर भी हम लोगों को पता होना चाहिए कि क्या फीस स्ट्रक्चर होता है IMU का, या जो और कौन कौन से कॉलेजेस हैं जो कि इस तरह के कोर्स कराते हैं इंडिया में।
सर।
तो अगर आपको एक प्रायोरिटी डिसाइड करनी हो कि बच्चों के लिए कि सब नो डाउट फर्स्ट चॉइस सबकी होती है कि भाई गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी मिल जाए, तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा संचालित है, ये जो यूनिवर्सिटी है इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी। इसके अलावा और कौन कौन से कॉलेजेस हैं जहां से merchant navy लोग परस्यू कर सकते हैं?
सर इसका सिम्स है, TMI है, ये सब एफिलेटेड है और उनकी फीस भी उतनी ज़्यादा है।
सिम्स,
सिम्स है, TMI है, ये सब।
TMI is TS Chanakya.
Sir TMI I think not sure, I know TMI।
अच्छा, नाम उसका फुल फॉर्म याद नहीं। ये कहाँ पे बेस्ड है, किस किस जगह पे?
TMI तो तोलानी है, तोलानी मरीन इंस्टीट्यूट TMI।
अच्छा, ये कहाँ पे है?
तो वही पुणे।
पुणे में है। ओके, और सिम्स क्या सिम्बायोसिस का है?
हाँ सर।
ओके, सिम्बायोसिस ये भी पुणे में ही होगा।
नहीं सर, सिम्स उसका है, सिम्स शायद है Samudra institute of marine engineering.
Samudra institute, okay okay, बहुत बढ़िया। ये सब प्राइवेट हैं।
हाँ सर, एफिलेटेड ही है बट ये सब अलग है
ओके, अच्छा, तो आप सजेस्ट करोगे अगर आपको कोई छोटा भाई हो तो आप सजेस्ट करोगे कि उसको IMU अगर नहीं मिल रहा है, आपकी तरह वो बढ़िया रैंक नहीं ला पाता है, तो आप उसको सजेस्ट करोगे कि तुम सिम्स से कर लो?
सर। सिम्स TMI but sir वो उनकी फीस भी उतनी ज़्यादा ही है
फीस ज़्यादा है। कितनी आपकी फीस कितनी है?
सर। 9 लाख है 4 ईयर की, मतलब
4 साल की फीस 9 लाख रुपए है। इसमें ट्यूशन फीस है, हॉस्टल फीस है, सब कुछ इंक्लूडेड है।
इंक्लूडेड है सब कुछ, 9 लाख।
हॉस्टल में सब मिला के 9 लाख रुपए। और अगर जो आप दूसरे कॉलेजेस सजेस्ट कर रहे हैं सिम्स और
यस TMI
TMI, इसमें फीस कितनी रहती है
सर उनकी 20 लाख का 4 साल
4 साल में, रहना खाना पढ़ना सब मिला के? अच्छा, तो भाई ये समझने वाली बात है कि अगर आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी क्रैक कर लेते हैं, बढ़िया रैंक ले आते हैं, तो आप कंप्लीटली आधे पैसे से भी कम में अपने इस कोर्स को कर पाएंगे, जहां की प्लेसमेंट भी अच्छी हैं। तो पढ़ाई पे ध्यान देना पड़ेगा, 11th 12th की PCM पे बहुत अच्छा ध्यान देना पड़ेगा, इस बात को समझना है। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अच्छा, सपोज करते हैं किसी के पेरेंट के पास 9 लाख रुपए भी नहीं है, तो क्या वो अपने बच्चे को इसमें कोर्स करा पाएंगे?
में। हाँ सर करा सकते हैं एजुकेशन लोन से।
अगर उनका बच्चा पढ़ने में अच्छा है और रैंक ले आता है तो क्या वो कर सकता है?
हाँ सर, एजुकेशन लोन तो इसमें ईजिली मिल जाता है,
कैसे? एजुकेशन लोन इजीली मिल जाता है, और वापस तो लेकिन करना पड़ता है,
तो बहुत ईजिली मिल जाता है। हाँ सर, वो बाद में करना होता
वापस करना पड़ेगा। तो वो जो करना काफी से बातें करना ही पड़ेगा, बैंक से लेंगे तो वो जो लोन वापस करना पड़ता है वो कैसे उनके घर वाले कर पाएंगे या आप लोग खुद कमा के कर पाते हो?
है। तो सर उसका टाइम पीरियड होता है कुछ, उसके बाद हम अपने आप ही उसको भर सकते हैं।
आपके कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जो एजुकेशन लोन पे पढ़ रहे हैं?
हाँ सर पढ़ रहे हैं।
ऐसे हैं, पढ़ रहे हैं। Okay, very good.
तो प्लेसमेंट आसानी से हो जाती है, लोन,
और तो इसमें स्कॉलरशिप भी मिलती है जो SC और SC मतलब लोअर कास्ट।
अच्छा, स्कॉलरशिप भी मिल जाती है, SC ST के लिए स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल हैं। बहुत बढ़िया, फैंटास्टिक। तो बच्चों, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आज इस इंटरव्यू के बाद, आज इस डिस्कशन के बाद आशीष का एक और डिस्कशन मैं लूँगा जब ये अपना कोर्स ख़त्म करके किसी जॉब में जाएंगे। और जैसे रजत आज सिंगापुर में है, वैसे ये भी कहीं देश विदेश कहीं घूम रहे होंगे, तो वहाँ जो है फिर इनका इंटरव्यू हम लोग लेंगे, चेक करेंगे कि किस तरह की लाइफ ये जी रहे हैं, क्या है। ये देखो, ये भी ये इनका परेड है, राइट। ये क्या मार्च क्या क्या निकला हुआ है, Indian maritime university maritime day है।
मैरीटाइम डे का ऐसे
ये देखो हमारा आशीष यहाँ पे है, merchant navy provides bright future, right. तो बहुत बढ़िया है, फैंटास्टिक, आप बहुत अच्छा कर रहे हो और ऐसे ही खूब अच्छा करो। टीचर को तो बहुत खुशी होती है जब उसके बच्चे आगे बढ़ते हैं। जब रजत से मेरी लास्ट टाइम बात हुई थी और उसने बताया कि सिंगापुर में वो जहाँ पे रहता है, सुबह की मॉर्निंग टी उसके लिए रोबोट लेके आता है, तो मुझे जान के बड़ी खुशी हुई कि अच्छा दुनिया इतनी आगे बढ़ रही है, अभी हम इंडिया में ये सब चीज़ें फिलहाल बहुत कॉमनली तो नहीं देख पा रहे हैं। एक फाइनल आपसे जवाब चाहूँगा, what is one advice that you would like to give to the aspirants of merchant navy? एक बहुमूल्य एडवाइस जो आप उनको देना चाहेंगे।
सर इसमें प्रोज एंड कॉन्स हैं दोनों, मतलब इसमें एडवेंचरस भी है बट इसमें मेन चीज़ ये अपनी फैमिली से काफ़ी टाइम तक दूर रहना पड़ता
फैमिली से काफ़ी टाइम तक दूर रहना पड़ता है, काफ़ी एडवेंचरस जॉब है, तो अगर आप एडवेंचर पसंद करते हैं, पैसा तो सब लोग पसंद करते हैं, तो पैसे के साथ साथ ये देखना है कि लाइफस्टाइल किस तरह की हो रही है, तो अगर आप उस लाइफस्टाइल को पसंद करते हैं तो आप merchant navy में अपने लिए एक करियर ढूंढ सकते हैं, सोच सकते हैं, राइट।
है।
काफ़ी एडवेंचर है और एडवेंचर अगर आपको पसंद है कि हाँ आप आज रशिया में हैं, 2 दिन के बाद चाइना में हैं, इस तरह की सेलिंग आप कर सकते हैं, 6 महीने 8 महीने समंदर में रह सकते हैं,
सी पे ही रहना है 6 से 8 महीने।
सी में रहना है, बताते हैं अच्छा लाइफस्टाइल होता है, ऐसा नहीं है, सब उस शिप में भी सब कुछ होता है, राइट। ये अभी नहीं गए हैं बट इनके और जो सीनियर्स हैं, मेरे स्टूडेंट जो वहाँ गए हैं, मुझे बताते हैं अंदर सब कुछ होता है, जिम होता है, रूम, सब कुछ ही होता है।
हाँ सर, पूल, स्विमिंग पूल, जिम सब कुछ।
लेकिन हाँ स्विमिंग पूल, सब कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन हाँ एट the same time ये भी रजत बताते हैं कि सर वहाँ पे जो लाइफ होती है वो कभी कभी बहुत टफ हो जाती है। सी में इतने जबरदस्त, इतने हाई टाइड्स और टर्बुलेंस होती है कि वो लोग दाल और ब्रेड खा के रहते हैं।
टाइट्स, हाई टाइट्स पे
बोलते हैं सर कभी कभी तो दाल भी नहीं बन पाती, पतीलों को दोनों तरफ रस्सी से ऐसे बांध के और तब जाकर के दाल बनाई जाती है, इतना टर्बुलेंस होता है सी में, ठीक है। तो अगर तुम एडवेंचरस हो और तुम टफ हो पैसा तो खैर बहुत है merchant navy में, इसमें कोई दो मत नहीं है, दुनिया जानती है इस बात को। तो पैसे के साथ साथ अगर तुम इस तरह की लाइफस्टाइल बर्दाश्त कर सकते हो, जी सकते हो, तो फिर तुम डेफिनेटली merchant navy में कुछ डेक साइड में या इंजन साइड में अपने लिए करियर ढूंढ सकते हो। और कोई सवाल हो बताइएगा, I will get back to you, right? I will get back to you, I will try to get back to you in the best possible way. So thank you Ashish.
एक और एडवाइस है सर देना चाहूँ कि सब लोग NBA join करो, सब बेस्ट कोचिंग नहीं है हमारे लिए।
हाँ अच्छा, चलो भाई NBA join करें आप, बरेली में बेस्ट कोचिंग है और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में हम इंडिया की बेस्ट कोचिंग बन सकें। इसी मेहनत से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। हमारी टीम में सारे टीचर्स बड़े अच्छे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम इंडिया में बेस्ट लेवल पे आएँ, बरेली में ही नहीं बल्कि हम इंडिया में बेस्ट लेवल पे बनाएं।
सब।
इसी तरीके से हम लोग कोशिश कर रहे हैं। अपने ऑनलाइन क्लासेस हम लोगों ने यूट्यूब पे अभी स्टार्ट किए हैं, फ्री बैचेस। आप उसमें हमारे टीचर्स को पढ़ाए हुए जो लेक्चर्स हैं उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। That's all, right, thank you viewers.
हाँ, yes।
मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खूब मेहनत करते रहें। इस तरह की और अच्छी काउंसलिंग वीडियोस भी मैं लाता रहूँगा जिससे कि आपको सहायता मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।